किसी भी परीक्षा को पास करने के लिए आपके पास बेहतरीन पुस्तकों की एक फेरिस्त होना बहुत जरूरी है और किताबों को सिर्फ इकट्ठे करने पर ही आपका सारा काम नहीं हो जाता। उन किताबों में आपने कौन-कौन सी चीजें फोकस करनी है, किस परीक्षा के लिए किस टॉपिक्स को ज्यादा अच्छे से पढ़ना है, ये चीज भी बहुत ही ज्यादा जरूरी है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुभाष और आज हम डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश में HP LT commission 2021 की जो परीक्षा है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि उसमें कौन सी ऐसी ऐसी जो किताबें हैं जो उसके लिए बहुत ज्यादा जरूरी हैं। तो मुझे लगातार मैसेजेस और फोन कॉल्स आ रहे थे स्टूडेंट्स के कि सर आप हमें Best Books बताइए, Best Books बताइए। तो उन सब लोगों के लिए मैं आज ये वीडियो बना रहा हूं। अगर आपको दोस्तों इस वीडियो से थोड़ी बहुत भी हेल्प होती है तो प्लीज इसे अपने दोस्तों के बीच में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों को ज्यादा से ज्यादा इसको फैलाने के लिए कहिए। ये चीज मैं सिर्फ इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ज्ञान का अर्थ संचय नहीं बांटना होता है, इसलिए क्योंकि ज्ञान की जो है लगातार बांटने से उसमें वृद्धि होती रहती है। इसलिए मैं चाहता हूं कि ये वीडियो बहुत लोगों तक पहुंचे और उनकी समस्या का समाधान हो सके। और चलिए अब ज्यादा समय आपका वेस्ट ना करते हुए सीधा हम वीडियो पर आते हैं और शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। तो देखिए, सबसे पहले किसी भी एग्जाम को पास करने के लिए अगर कोई चीज है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आपके पास बुक होना बड़ी जरूरी है। और कोई एक बुक, हालांकि हम इस तरीके से कभी भी एक बुक प्रेफर कभी नहीं करते हैं कि आप सिर्फ एक बुक से पढ़िए, क्योंकि अलग-अलग टॉपिक्स के लिए हो सकता है आपको अलग-अलग बुक्स लेनी पड़े। लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि कम बुक्स में आपको आपकी सारी चीजें प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूंगा। हमेशा हिंदी साहित्य के विद्यार्थी होने के नाते मैं आप सब लोगों को एक बुक जरूर प्रेफर करूंगा, उससे आपको हेल्प मिले या ना मिले, चाहे वो आपको ज्यादा मुश्किल लगे या फिर उसको पढ़ने के लिए आपको, अ, दो महीने या दो महीने से ज्यादा का समय लगे, तो उसको आप एक बार जरूर पढ़िए। तो वो बुक मैं आपको दिखाता हूं, वो है आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास। तो इस पुस्तक को आप अपने सीने से लगा के रखिए क्योंकि ये पुस्तक बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल है और इससे आपको बहुत ज्यादा हेल्प होने वाली है in future, not only LT commission के लिए। अगर आप यूजीसी नेट की परीक्षा देने जाएंगे या दूसरी जगह कहीं जाएंगे तो आपको हिंदी साहित्य का इतिहास वाली जो ये पुस्तक है ये बहुत ज्यादा हेल्प करेगी। तो हिंदी के विद्यार्थी के पास मैं समझता हूं कि हिंदी साहित्य का इतिहास पुस्तक होना बहुत जरूरी है। एक तो ये ऑथेंटिक बुक है और जो आप इससे अच्छे से चीजों को समझ सकते हैं। एक बार समझ नहीं आ रही है तो आप इसको टाइम दीजिए इस बुक को, ये आपको हेल्प जरूर करेगी। मतलब सब किताबों का आधार यही है, ये वाली बुक। इसके अलावा मैं आपको एक और बुक बताता हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो, अ, अक्सर जो आपके ये हिमाचल प्रदेश की जो कमीशन के लिए हम कह रहे हैं, इससे पहले हालांकि यूजीसी नेट के लिए हमने एक और वीडियो तैयार किया था यूजीसी नेट की परीक्षा के लिए। वहां पर हमने देखा था कि बहुत सारी किताबें हैं, उनके बारे में हमने एक अच्छी लिस्ट बनाई थी और बहुत सारे लोगों ने उसको सराहा भी है उस प्रयास को, और उससे काफी हेल्प भी हुई है लोगों को। तो आज मैं सिर्फ सिंपल सी बुक्स, जैसे मैंने शुक्ल को बता दिया, इसके अलावा देखिए अगर आप मुझसे पूछेंगे कि आपको अगर एक बुक खरीदनी है तो मैं आपको ये वाली बुक प्रेफर करूंगा। हालांकि मैंने इसमें बाहर कवर लगाया है, अंदर से मैं इसको आपको दिखा देता हूं। हिंदी भाषा, ये देखिए, हिंदी भाषा एवं साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास, ये वाली पुस्तक गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे की पुस्तक है। और ये लास्ट ईयर का अगर आप पेपर देखेंगे, प्रीवियस ईयर आप पेपर देखेंगे, उठाए हुए पेपर, तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि 80 से 70 से 80% जो भी क्वेश्चन आपके पुट किए गए हैं वो यहीं से रखे गए थे। तो ये वाली बुक सबसे इंपॉर्टेंट बुक है, इसको आप ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को बताइए। अगर आप Hp LT commission की तैयारियां कर रहे हैं, एक बुक अगर खरीदनी है तो ये सबसे बेस्ट बुक है, इसको आप लीजिए, इससे आपको बहुत ज्यादा हेल्प होगी। हालांकि फिर मैं बार बार आपको कह रहा हूं एक बार फिर से कि ऐसी एक बुक आपको नहीं लेनी है। नहीं लेने का मतलब क्या है कि आपको और अपने पास असला बारूद सब चीजें रखनी है। कई बार क्या होता है कि एक बुक आपके लिए सफिशिएंट नहीं होती, ये मैं कह रहा हूं बार बार। इसके अलावा यूजीसी नेट की अगर आपके पास कोई भी और पुस्तक है तो आप उसको अपने पास रखिए। उपकार प्रकाशन की बहुत ही बेहतरीन पुस्तक है, उसको आप ले सकते हैं। इसके अलावा जो अशोक तिवारी की आती है एक पुस्तक प्रतियोगिता साहित्य सीरीज की, जो आपका हिंदी लिटरेचर है उसके लिए बहुत ही बेहतरीन पुस्तक है ये। और साथ ही साथ दोस्तों जो मैं आपको अभी ये बुक बताई, आपका हिंदी साहित्य का, हिंदी भाषा एवं साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास, जो गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे की है, इसमें आप देखेंगे इसमें चीजों को बहुत ही बारीकी के साथ बताया गया है और हल्की हल्की वस्तुनिष्ठता के साथ बताया गया है, और आप उनको वहां से स्किप नहीं कर सकते। बहुत सारे विद्यार्थी क्या करते हैं कि इसको भी हम समराइज करने की कोशिश करते हैं, कि इसको भी और छोटा करते हैं कि इसमें क्या क्या चीजें, तो इसकी एक एक चीज को पढ़िए, अच्छे से पढ़िए इसको, डेफिनेटली आपकी जो ये परीक्षा है वो पास होगी। पाश्चात्य काव्यशास्त्र हमेशा से सरदर्द रहा है विद्यार्थियों का जो Lt Commission वाले हैं। तो मैं अगर अभी बताने लगूं आपको तो दावे के साथ मैं कहूंगा कि 2020 वाली परीक्षा में और उससे पहले वाली जो परीक्षा में पाश्चात्य काव्यशास्त्र पूछा गया है वो मैक्सिमम इसी बुक से पूछा गया है। आप एक एक लाइन देखिए, इसको टाइम दीजिए, एनालाइज कीजिए, जो पीछे के पेपर हैं आपको सारी चीजें इसी बुक में मिलेंगी। सार यही है मैं कह रहा हूं पाश्चात्य काव्यशास्त्र के लिए। आप लेना चाहें तो अलग ले सकते हैं, उसके लिए हमने अलग से जो एचपी सॉरी यूजीसी नेट की जो बताई है एक वीडियो, उसमें हमने पाश्चात्य काव्यशास्त्र के लिए एक बुक बताई है, उसको आप देख लीजिएगा। एंड अगर आपको ज़्यादा चीज़ें नहीं जाननी है तो मुझे लगता है ये बुक आपके लिए बेस्ट है। इसमें संक्षिप्त दिया गया है और मेन जो फोकस आपका रहता है देखिए वो कौन सा है, वो आपका जितने भी पाश्चात्य में ये आंदोलन हुए हैं, जैसे कलावाद हो गया, ठीक है, रूपवाद हो गया, संरचनावाद हो गया, यथार्थवाद हो गया, अति यथार्थवाद हो गया, जादू यथार्थवाद हो गया, ये जो चीजें हैं इन चीजों को ज्यादा वहां पर फोकस किया जाता है। बनस्पत किसके, जो आपके कॉलरिज वगैरह हैं जो पहले पहले वाले, उनको ना फोकस करते हुए इन वाद वाले प्रश्नों को ज्यादा पूछा जाता है। तो इसके लिए ये बेस्ट बुक है, बहुत ही बेस्ट। मार्क्सवाद वगैरह सब कुछ, बिंबवाद, अस्तित्ववाद सब कुछ इसमें दिया हुआ है, बस आपको इसको एक बार अच्छे से पढ़ना है। ये तो बात होगी पाश्चात्य काव्यशास्त्र के लिए। अब अगर हम भारतीय काव्यशास्त्र की बात करें, वैसे तो भारतीय काव्यशास्त्र भी इसमें विस्तार से दिया गया है, लेकिन भारतीय काव्यशास्त्र के लिए सबसे बेहतरीन जो बुक्स में से एक बुक है वो है ये वाली। ये देखिए काव्यशास्त्र है डॉक्टर भगीरथ मिश्र की। ये बुक भी आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगी और इस बुक के बारे में भी हमने यूजीसी नेट की जो हमारी वीडियो बनी है किताबों की सूची की, उसमें हमने इसको शामिल किया है। इस बुक से आपको अच्छे से हेल्प हो जाएगी। काव्य के बारे में इसको अच्छे से बताया गया कि काव्य के लिए कौन सा क्या कहता है, है ना, है ना। तो इसको भी आप खरीद सकते हैं, बहुत अच्छी बुक है ये। तो ये तो होगी साहित्य की बात, इतनी ही चीजें पूछी जाती है। इसके अलावा अगर आपका ग्रामर है, व्याकरण, तो जैसे कि H P L T TET की अगर मैं बात करूं, वहां पर जो लूसेंट सामान्य हिंदी का ग्रामर आता है वो बेसिक है हर चीज का, और बेसिक चीजें ही तो आप देखते हैं कि ये चीजें ही तो पूछी जाती हैं, इसके अलावा और तो कुछ भी नहीं पूछा जा रहा है। तो आप लूसेंट सामान्य हिंदी का ग्राम, ग्रामर ले सकते हैं, या फिर इसके अलावा एक और आता है, या फिर जो आपका बहुत ही ज्यादा अच्छी बुक है एच जी पब्लिकेशन का एक ग्रामर आता है व्याकरण भारती, उसको भी आप ले सकते हैं ग्रामर के लिए। हालांकि ग्रामर सारे अच्छे हैं, उनको आप खरीद सकते हैं, उनको आप ले सकते हैं। तो ये कुछ एक अच्छी बुक्स की मैं बहुत संक्षिप्त कम बुक्स आपको बता रहा हूं, है ना। इनको लेके आप जो है अच्छे से किसी भी एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। शुक्ल का इतिहास, इतिहास की एक पुस्तक होना ही चाहिए। डॉक्टर नगेंद्र का भी लोग कहते हैं कि उसको भी पढ़िए, लेकिन मैं समझता हूं सबसे बेहतरीन जो है वो शुक्ल का इतिहास है, उसको लीजिए। उसके अलावा आपको डायरेक्ट तो प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो आपके पास वस्तुनिष्ठ साहित्य का इतिहास है। एक और बुक मैं आपको बता रहा हूं, हो सकता है कई बार आपको इसकी जरूरत पड़, पड़े भविष्य में। तो एक तो इसको देख के ही आप सब लोग क्या हैं <laughs> डर जाएंगे कि ये क्या है। ये आपके पास जो बुक है देखिए, इसको मैं आपको दिखाता हूं, हिंदी गद्य साहित्य का इतिहास, ठीक है। ये देखिए, अगर आपको दिख रहा होगा, हिंदी गद्य, हिंदी का गद्य साहित्य, सॉरी हिंदी का गद्य साहित्य, ये है डॉक्टर रामचंद्र तिवारी की पुस्तक। तो ये आपके गद्य की जो विधाएं हैं ना, उसके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। पर मेरा देखिए थोड़ा <laughs> फट गई है बुक, इसके लिए मैं माफी चाहूंगा, बहुत मोटी है, इसको रखना बड़ा मुश्किल है। तो अगर आप लेना चाह रहे हैं तो इसको लीजिए, पर आपको Lt Commission के लिए इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। ये बात होगी आपकी लिटरेचर की। अब अगर हम बात करें देखिए दूसरे, तो एचपीजी के, सामान्य सजी के, कोई भी बुक आपके पास है उसको अच्छे से पढ़िए। साइकोलॉजी, टीचिंग साइकोलॉजी, छोटी सी एक बुक आती है, उसको आप ले सकते हैं। नहीं तो आप जो आपने बीएड में चीजें पढ़ी हैं उन्हीं को आप फोकस कीजिए, और जो सामान्य ज्ञान है आपका, सामान्य ज्ञान की कोई भी बुक है उससे ही हो जाएगा आपका। बेसिक चीजें ही तो उसमें पूछी जाती है। कई बार तो आपने देखा होगा हिमाचल की घाटियां वगैरह वगैरह, यही चीजें तो पूछी जा रही हैं। तो इसके लिए आप सब लोग कॉम्पिटिटिव की तैयारियां कर रहे हैं तो आपको वो चीजें पता है, है ना, तो उनको आप लेना है। प्रतियोगिता दर्पण या फिर कोई भी जो आपकी और आती है मंथली, उनको आप ले सकते हैं, जो आपका करंट वगैरह वगैरह है। तो मंथली भी ईयरली एक आती है, तो ईयरली वालों को भी आप ले सकते हैं। तो ये कुछ एक बेहतरीन जो किताबें थी मेरे अनुसार, इन किताबों को पढ़ने के बाद आपका जो है सही तरीके से काम चल पड़ेगा। तो ये थी किताबों की लिस्ट। अब लास्ट में दोस्तों एक और अच्छी चीज आपके लिए ये है कि Hindi Sahitya warta चैनल ने एक शुरुआत की है कि इस बार से हमने जो ऑनलाइन लाइव क्लासेस स्टार्ट कर दी हैं। ट्वेंटी फर्स्ट जून से हमारा पहला बैच स्टार्ट हुआ है और पंद्रह जुलाई लगभग दो दिन पहले ही हमने अपना दूसरा बैच भी स्टार्ट किया है, क्योंकि लोगों का जो स्टूडेंट्स का जो एक हमारे ऊपर भरोसा था वो उन्होंने जताया। और एल टी टेट में हमें ये देखने को मिला कि हमारे साथ जो पढ़े हुए बच्चे हैं लगभग थर्टी फाइव के आसपास उसमें बच्चे पहुंचे थे जिन्होंने एल टी टेट की जो तैयारियां करवाई, और वही बच्चे अब कंटिन्यू भी आगे कर रहे हैं। तो इतना अच्छा रिस्पांस जब मिला तो हमने कोशिश की कि Lt Commission के लिए भी ये तैयारियां करवाई जाएं और लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपने भी Lt Commission की तैयारियां हमारे साथ जुड़ के करनी है तो आप सही वे में हैं। हम आपको हमेशा सही कंटेंट देने के लिए प्रतिबद्ध रहे हैं Hindi Sahitya warta चैनल। तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको आपका अपना जो Whatsapp नंबर है वो आपके साथ शेयर कर लूंगा, वहां से आप हमें सीधे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आप हमारी लाइव क्लास के साथ जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। तो ये थी दोस्तों बेहतरीन किताबों की पुस्तकें, बेहतरीन किताबों की जो फेरिस्त। अगर आपको ये चीज़ अच्छी लग रही है तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और इस तरीके की जानकारी और इस तरीके की ज्ञानपूर्ण बातें मैं आपको देता रहूंगा। तो फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।